नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जीए में आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल अवेयरनेस का जो टॉपिक आपका है भारत एवं विश्व के खेल, इसको यहाँ पे हम देखने वाले हैं। बिल्कुल छोटा सा टॉपिक होने वाला है आपका। यह जो टॉपिक आपके सिलेबस में दिया गया है, सामान्य जागरूकता का जो आपका सिलेबस है उसमें आपको यह टॉपिक मिल जाएगा। तो यह हमारा जीए का सातवां वीडियो है। इसकी प्लेलिस्ट हमने पहले ही बना दी है। इस प्लेलिस्ट में आपको छः जो इम्पोर्टेंट वीडियो अभी तक हमने अपलोड किए हैं वहाँ पर मिल जाएंगे। यह हमारा सातवां वीडियो है। सातवां वीडियो बिल्कुल छोटा सा होने वाला है। इसमें हम भारत और विश्व के इम्पोर्टेंट खेलों को देखेंगे, किस देश का कौन सा राष्ट्रीय खेल है उसको देखेंगे। इसके अलावा उस खेल से जुड़े हुए कौन-कौन से इम्पोर्टेंट खिलाड़ी हैं या ट्रॉफी कौन-कौन सी है उनको भी हम देखेंगे। तो वीडियो आप बिल्कुल ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो आपके एग्जाम के लिए होने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको विभिन्न देशों के राष्ट्रीय खेल पता होने चाहिए, तो इसी से रिलेटेड ही हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे। तो कनाडा का यहाँ पे राष्ट्रीय खेल आपसे पूछा गया है क्या है। कनाडा का राष्ट्रीय खेल काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? आइस हॉकी हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है। आइस हॉकी जो है यह कनाडा का राष्ट्रीय खेल है। इसके बारे में आप याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। और यूएसए यानी कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल यहाँ पे आपसे पूछा गया है क्या है। अमेरिका का राष्ट्रीय खेल यहाँ पे आपको बताना है क्या है। तो अमेरिका का राष्ट्रीय खेल आपका क्या हो जाएगा? अमेरिका का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा बेसबॉल, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो बेसबॉल है यह अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। वहीं बेसबॉल की यहाँ पे बात हो रही है तो बेसबॉल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को ये जान लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आपको याद रखनी कि जो बेसबॉल होता है यह तो संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, लेकिन इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो इसमें जो है खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है। तो बस दो ही चीज़ आप याद रखिए, इसमें खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है और यह संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए का नेशनल गेम है। और भारत का राष्ट्रीय खेल इसमें से कौन सा है पूछा जा रहा है, भारत का राष्ट्रीय खेल इसमें से कौन सा है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो भारत का राष्ट्रीय खेल क्या हो जाएगा? हॉकी हो जाएगा। आप सभी को पता है हॉकी जो है भारत का राष्ट्रीय खेल है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। हॉकी में कुल कितने प्लेयर होते हैं आपसे पूछा जा सकता है। हॉकी जो हमारा राष्ट्रीय खेल है इसमें कुल कितने प्लेयर होते हैं? तो हॉकी में आपके टोटल ग्यारह प्लेयर होते हैं, तो इनके बारे में आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हॉकी में टोटल आपके ग्यारह प्लेयर होते हैं। वहीं हॉकी की जो सबसे सर्वोच्च संस्था उसको बोलते हैं international hockey federation, F I H के नाम से आता है। यह हॉकी की सबसे सर्वोच्च संस्था मानी जाती है, इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1924 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लुसाने। स्विट्जरलैंड का एक शहर है लुसाने, यहीं पे इसकी और इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो हॉकी जो है हमारे यहाँ का राष्ट्रीय खेल है, हमारा राष्ट्रीय खेल है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, जापान का यहाँ पे राष्ट्रीय खेल आपसे पूछा गया है, क्या है जापान का राष्ट्रीय खेल? तो जापान का राष्ट्रीय खेल क्या हो जाएगा? तो जापान का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा जूडो, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो जूडो है ना, यह जापान का राष्ट्रीय खेल है, नेशनल गेम है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। स्पेन का राष्ट्रीय खेल यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है। स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो बुल फाइटिंग हो जाएगा। आप याद रखिएगा जो बुल फाइटिंग है यह स्पेन का राष्ट्रीय खेल है। इसको सांड, हिंदी में सांड युद्ध भी कहते हैं, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। यह जो है आपका बुल फाइटिंग जो है स्पेन का नेशनल गेम है। बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो मैंने अभी आपको बताया स्पेन का यह राष्ट्रीय खेल है, यानी कि ऑप्शन आपका ए वाला यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है और एक तरफ राष्ट्रीय खेल दिए गए हैं और उनसे संबंधित देश दिए गए हैं, तो इनको आपको सही सुमेलित करना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। <clears throat> तो क्रिकेट दिए गए ऑप्शंस में से किसका राष्ट्रीय खेल है? दिए गए ऑप्शंस में से इसमें से किसका राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है? तो दिए गए ऑप्शंस में से जो क्रिकेट है ऑस्ट्रेलिया का राष्ट्रीय खेल है, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे ती ए का तीन हो जाएगा। बैडमिंटन किसका राष्ट्रीय खेल है? दिए गए ऑप्शंस में से, दिए गए ऑप्शंस में से जो बैडमिंटन है यह किसका राष्ट्रीय खेल है आपको बताना है। तो यहाँ पे दिए गए ऑप्शंस के अनुसार आपका <clears throat> यहाँ पे एक बार फिर से करते हैं, और क्रिकेट आपका दिए गए ऑप्शंस के अनुसार किसका हो जाएगा? तो क्रिकेट आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया का, यानी कि ए का थ्री हो जाएगा। वहीं दिए गए ऑप्शंस के अनुसार आपका जो बैडमिंटन है यह इंडोनेशिया का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा, यानी कि बी का आपका दो हो जाएगा, बी का दो हो जाएगा। इसके बाद फुटबॉल कहाँ का राष्ट्रीय खेल है? तो फुटबॉल आपका कहाँ का हो जाएगा? तो फुटबॉल आपका ब्राज़ील का हो जाएगा राष्ट्रीय खेल, यानी कि आपका सी का आपका वन हो जाएगा। इसके बाद कबड्डी जो है आपका बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है, यानी कि डी का आपका क्या हो जाएगा? डी का आपका फोर हो जाएगा। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो यहाँ पे काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, मैंने आपको बताया है। क्रिकेट दिए गए ऑप्शंस के अनुसार किसका राष्ट्रीय खेल हो जाएगा? तो क्रिकेट जो है ना यह ऑस्ट्रेलिया का भी राष्ट्रीय खेल है, और इसके अलावा आप याद देखिएगा ऑस्ट्रेलिया के अलावा यह इंग्लैंड का भी राष्ट्रीय खेल है क्रिकेट। तो आप भूलिएगा मत, एक जो गेम है और दो देशों के भी राष्ट्रीय खेल हो सकते हैं। तो जैसे मैंने आपको अभी बताया जो क्रिकेट है यह ऑस्ट्रेलिया का भी राष्ट्रीय खेल है और इंग्लैंड का भी राष्ट्रीय खेल है। तो ऑप्शन जैसा रहेगा उस हिसाब से आपको मार्क करना है आंसर। वहीं बैडमिंटन की अगर हम बात करें तो दिए गए ऑप्शंस के अनुसार जो बैडमिंटन है आपका इंडोनेशिया का भी राष्ट्रीय खेल है, इसके अलावा बैडमिंटन आपका मलेशिया का भी राष्ट्रीय खेल है, तो साथ में इसको भी आप याद रखिएगा, बैडमिंटन जो है मलेशिया और इंडोनेशिया दोनों का राष्ट्रीय खेल है। तो दिए गए ऑप्शन में आपका इंडोनेशिया दिया गया है, तो बैडमिंटन का क्या हो जाएगा, इंडोनेशिया हो जाएगा। इसके बाद फुटबॉल कहाँ का राष्ट्रीय खेल है? तो फुटबॉल जो है ना यह आपका राष्ट्रीय खेल है दिए गए ऑप्शंस के अनुसार ब्राज़ील का। तो ऑप्शन में आपका ब्राज़ील दिया गया है, तो ब्राज़ील का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा आपका फुटबॉल, यानी कि सी का वन हो जाएगा। इसके अलावा जो फुटबॉल आपका है यह फ्रांस का भी राष्ट्रीय खेल है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके अलावा कबड्डी जो है आपका राष्ट्रीय खेल कहाँ का है? तो कबड्डी आपका राष्ट्रीय खेल कहाँ का हो जाएगा? तो कबड्डी आपका हो जाएगा बांग्लादेश का। तो ये चारों सुमेलित हो गए हैं। मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी आपको दी है, इसको आप देख लीजिएगा। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का हो जाएगा, बैडमिंटन इंडोनेशिया का हो जाएगा, फुटबॉल आपका ब्राज़ील का हो जाएगा, कबड्डी आपका बांग्लादेश का हो जाएगा। इसके अलावा क्रिकेट दो देशों का राष्ट्रीय खेल है, एक बार फिर से मैं आपको रिपीट कर दे रहा हूँ, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का, इन दो दोनों देशों का राष्ट्रीय खेल क्रिकेट है। इसके अलावा बैडमिंटन भी दो देशों का राष्ट्रीय खेल है, एक आपका इंडोनेशिया हो गया और एक आपका मलेशिया हो गया। इसके अलावा फ्रांस भी दो आ, फुटबॉल भी दो देशों का राष्ट्रीय खेल है, एक तो ब्राज़ील हो गया और एक आपका फ्रांस हो गया। तो इनके बारे में आप देखिए, और कबड्डी जो है आपका और बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल तो है ही है। इसके अलावा अगला प्रश्न है, टेबल टेनिस निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? टेबल टेनिस जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है आपसे पूछा जा रहा है। टेबल टेनिस की यहाँ पे बात हो रही है, तो टेबल टेनिस आपका चीन का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा। इसके बारे में आप याद देखिएगा, चीन का राष्ट्रीय खेल है टेबल टेनिस, इसके बारे में आप याद देखिएगा। इसके अलावा मलेशिया का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो मैंने आपको भी बताया बैडमिंटन, बैडमिंटन जो है आपका मलेशिया का राष्ट्रीय खेल हो जाएगा। इसके अलावा आपका श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल वॉलीबॉल हो जाएगा। आप याद देखिएगा वॉलीबॉल, वॉलीबॉल जो है यह श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है। वहीं फ्रांस का राष्ट्रीय खेल क्या आपका क्या हो जाएगा? तो फ्रांस का आपका हो जाएगा फुटबॉल। तो चार के बारे में मैंने आपको बता दिया है, इनको आप याद रखिएगा। वहीं अगला प्रश्न हमारा आपके सामने दिया गया है, और तीरंदाजी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? यहाँ पे पूछा गया है कि तीरंदाजी जो है किस देश का राष्ट्रीय खेल है। तो तीरंदाजी हमारे पड़ोसी मुल्क, हमारे पड़ोसी देश भूटान का राष्ट्रीय खेल है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, भूटान का जो राष्ट्रीय खेल है वो है तीरंदाजी। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका जो बी वाला यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं इंग्लैंड का आपको मैंने बताया था क्रिकेट है, जापान का जूडो है, पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल भी हॉकी है, यानी कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों का हॉकी नेशनल गेम है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। और इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, और भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया था? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में पोलो खेल का जो प्रचलन है किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था।
तो भारत में पोलो जो गेम है इसका प्रचलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो आप याद देखिएगा, और आपके जो तुर्क थे, तुर्कों के द्वारा जो है भारत में पोलो खेल का प्रचलन प्रारंभ किया गया था। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन आपका जो यहाँ पे आ, सी वाला दिया गया है ना, तुर्क, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए ऐसे शासक का आप नाम बताइए और जिसकी पोलो खेलते हुए मृत्यु हो गई थी। मैंने आपको बताया था, पढ़ाया भी हुआ है पीईटी के, के लिए जो क्लास मैंने हिस्ट्री की चलाई थी उसमें पढ़ाया हुआ था कि आपको पढ़ाया हुआ था कि कौन सा शासक है जिसकी मृत्यु पोलो खेलते हुए हो गई थी। तो आपको बताना है उस शासक का नाम जिसकी मृत्यु जो है पोलो खेलते हुए हो गई थी। तथा भारत में पोलो खेल का जो प्रचलन है तुर्कों के द्वारा स्टार्ट किया गया था, शुरू किया गया था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा और इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, पोलो खेल का प्रचलन भारत में किस राज्य में हुआ है, आपसे पूछा जा रहा है। पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ? तो पोलो खेल का जो प्रचलन है भारत के किस राज्य में हुआ था आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, मणिपुर, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे बी वाला दिया गया है ना, बिल्कुल सही हो जाएगा, मणिपुर। अगला प्रश्न आपके सामने है, कबड्डी खेल का उद्भव किस देश में हुआ माना जाता है? कबड्डी खेल का जो उद्भव है किस देश में हुआ हुआ, हुआ माना जाता है? तो कबड्डी खेल का उद्भव जो है भारत में, भारत का यह गेम है कबड्डी, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, इसका जो उद्भव है भारत में माना जाता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत में कबड्डी में जो है टोटल आपके सात प्लेयर होते हैं, आपको पता होना चाहिए कबड्डी में कितने प्लेयर होते हैं, तो कबड्डी में आपके सात प्लेयर होते हैं, तो इनके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा कबड्डी के कई सारे नाम हैं भारत में, जैसे दक्षिण भारत में इसको चेडू गुडू कहते हैं, इसके अलावा हू तूतू कहते हैं दक्षिण भारत में, इसके अलावा उत्तर भारत में इसको कबड्डी हम कहते हैं, इसके अलावा पूर्वी भारत जो हमारा है, पूर्वी भारत में इसको हम हा डूडू के नाम से जानते हैं। तो अलग-अलग भागों में भारत के इसके अलग-अलग नाम है कबड्डी के, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। वहीं कबड्डी का उद्भव जो है भारत में वह माना जाता है। शतरंज का जन्मदाता देश किसे माना जाता है? शतरंज का जन्मदाता देश किसे माना जाता है? तो भारत आपका अगेन राइट आंसर हो जाएगा भारत। और क्रिकेट खेल की शुरुआत किस देश से हुई थी आपसे पूछा जा रहा है। क्रिकेट खेल की जो शुरुआत है किस देश में हुई? तो इंग्लैंड को क्रिकेट खेल का जन्मदाता माना जाता है, इस कारण से जो इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल है वह क्रिकेट ही है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें आपको बताना है कि कौन सा युग्म गलत है। एक तरफ खेल दिया गया और उनका जन्मदाता दिया गया, तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा इसमें से गलत दिया गया है।
तो इसमें से आपका जो गलत दिया गया वो शतरंज वाला है। शतरंज सत का जो जन्मदाता देश वो भारत है, तो यहाँ पे भारत होना चाहिए था। बाकी आपके तीनों सम्मिलित हैं। बिलियर्ड्स फ्रांस हो जाएगा, कबड्डी भारत हो जाएगा, स्नूकर भारत हो जाएगा, लेकिन शतरंज यहाँ पे रूस दिया गया था, लेकिन शतरंज का भी आपका भारत ही होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सुमिलित नहीं था, गलत युग में दिया गया था, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। अब जो भी गेम्स हमने देखे हैं, पढ़े हैं, उनसे जुड़े आइए खिलाड़ियों को भी देख लेते हैं कि किस गेम में कितने खिलाड़ी होते हैं। यहाँ से प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो आपका जो खो खो गेम है इसमें कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं? खो खो गेम में कितने खिलाड़ी एक टीम में होते हैं आपसे पूछा जा रहा है। खो खो गेम की यहाँ पे बात हो रही है। तो खो खो में कितने प्लेयर होते हैं, फटाक से इसका जवाब दीजिए आप। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, जो खो खो गेम है इसमें आपके कितने प्लेयर होते हैं, तो नौ प्लेयर होते हैं। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, नौ प्लेयर होते हैं आपके खो खो गेम में, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके सामने है वो है वाटर पोलो में एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं। वाटर पोलो गेम की यहाँ पे बात हो रही है, इसके एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो वाटर पोलो के एक पक्ष में जो है आपके सात खिलाड़ी होते हैं, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, वाटर पोलो के एक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तथा वाटर पोलो की जो सर्वोच्च संस्था उसको हम फीना कहते हैं। वाटर पोलो की जो सर्वोच्च संस्था होती है उसको हम फीना के नाम से जानते हैं। फीना का मतलब क्या होता है? Federation international de natation amateur. यह जो है फीना सर्वोच्च संस्था मानी जाती है वाटर वाटर पोलो की। तथा इसका जो हेडक्वार्टर है फीना का आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड के लुसाने शहर में, और इसमें खिलाड़ियों की संख्या सात होती है। तो आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? यहाँ पे पोलो टीम की बात हो रही है, पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? एक पोलो टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं आपसे पूछा जा रहा है। तो एक जो पोलो टीम होती है इसमें जो है आपके चार खिलाड़ी होते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, चार खिलाड़ी। और बेसबॉल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या यहाँ पे पूछी जा रही है कितनी होती है। बेसबॉल के प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या यहाँ पे पूछी जा रही है कितनी होती है। तो बेसबॉल के बारे में मैंने आपको बताया था, यह अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है, यूएसए का राष्ट्रीय खेल है। पहली चीज़ तो आप ये याद रखिएगा। वहीं इसके एक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या नौ होती है, यानी कि ऑप्शन आपका ए वाला यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। वॉलीबॉल के प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? वॉलीबॉल के प्रत्येक इसमें टीम में खिलाड़ियों की संख्या यहाँ पे पूछी जा रही है कितनी होती है।
तो वॉलीबॉल की यहाँ पे बात हो रही है तो इसके, इसमें खिलाड़ियों की संख्या आपकी कितनी हो जाएगी वॉलीबॉल में? तो वॉलीबॉल में आपके जो खिलाड़ी होते हैं इनकी संख्या होती है छः। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, कहाँ गया वॉलीबॉल वाला, यहाँ पे ऑप्शन ए वाला सही हो जाएगा ना, छः। वॉलीबॉल में जो है प्रत्येक टीम में खिलाड़ियों की संख्या छः होती है। तथा वॉलीबॉल कहाँ का नेशनल गेम है? तो श्रीलंका का नेशनल गेम है वॉलीबॉल। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, जो वॉलीबॉल है यह श्रीलंका का नेशनल गेम है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। इसके अलावा नेपाल का भी नेशनल गेम है, आप याद देखिएगा, और नेपाल का भी वर्तमान में नेशनल गेम जो है आपका वॉलीबॉल ही हो गया है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे थे? तो यहाँ पे हम वॉलीबॉल की बात कर रहे थे। तथा वॉलीबॉल जो गेम है इसकी सर्वोच्च संस्था कौन होती है, इसकी गवर्निंग बॉडी कौन है? तो इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन, इसको हम बोलते हैं एफ आई वी बी के नाम से इसको जाना जाता है, इंटरनेशनल वॉलीबॉल फेडरेशन। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड के लुसाने शहर में। तथा इसमें खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो छः होती है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, और कितने खिलाड़ी एक टीम के, एक टीम से मैदान पर क्रमशः खो खो, कबड्डी, वॉलीबॉल व बास्केटबॉल में खेलते हैं? तो क्रमशः आपको बताना है कि खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं, कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो इनको क्रम वाइज आपको बताना है। मैंने आपको अभी इन सभी के बारे में बताया था। तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो खो खो में आपके कितने खिलाड़ी होते हैं? तो खो खो में आपके नौ खिलाड़ी होते हैं। इसके बाद कबड्डी में आपके कितने खिलाड़ी होते हैं? तो जो आपका कबड्डी है, कबड्डी में आपके कितने खिलाड़ी हो जाएंगे? तो कबड्डी में आपके हो जाएंगे सात प्लेयर। कितने होते हैं? तो सात प्लेयर होते हैं। तो पहले नौ हो जाएगा इसमें, फिर इसमें सात हो जाएगा। फिर जो आपका वॉलीबॉल है, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो आपका जो वॉलीबॉल होता है इसमें आपके खिलाड़ी हो जाएंगे छः। वॉलीबॉल में आपके छः खिलाड़ी होते हैं, तो यहाँ पे छः हो जाएगा। फिर, फिर इसके बाद जो आपका बास्केटबॉल होता है, बास्केटबॉल में आपके कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बास्केटबॉल में आपके खिलाड़ी हो जाएंगे पाँच हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। खो खो में आपके नौ खिलाड़ी, कबड्डी में आपके सात खिलाड़ी हो जाएंगे, कबड्डी में आपके सात खिलाड़ी हो जाएंगे। इसके अलावा वॉलीबॉल जो आपका है, वॉलीबॉल में आपके कितने प्लेयर होते हैं? तो सात, सॉरी हाँ, यहाँ पे खो खो में नौ हो गए, कबड्डी में सात हो गए, वॉलीबॉल में आपके छः प्लेयर होते हैं। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। इसके बाद जो आपका बास्केटबॉल है, बास्केटबॉल में कितने प्लेयर प्लेयर हो जाएंगे? तो बास्केटबॉल में आपके पाँच प्लेयर हो जाएंगे। तो इस प्रकार से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस प्रकार से राइट आंसर आपका सी वाला हो जाएगा। इसके बारे में आप याद रखिएगा। और इसके अलावा बास्केटबॉल का की जो गवर्निंग बॉडी होती है उसको हम फीबा कहते हैं। एक चीज़ आप याद देखिएगा, बास्केटबॉल की जो गवर्निंग बॉडी होती है, सर्वोच्च संस्था होती है, उसको हम फीबा के नाम से जानते हैं। फीबा का पूरा नाम क्या होता है? तो फीबा का पूरा नाम होता है federation international de basketball association. इसकी स्थापना 1932 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा स्विट्जरलैंड के मीस नामक शहर में। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। कबड्डी के खेल में प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या यहाँ पे पूछी गई है, कबड्डी में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो मैंने आपको अभी बताया है कबड्डी में आपके सात खिलाड़ी होते हैं, सात प्लेयर होते हैं तथा इसका जो उद्गम है भारत में माना जाता है कबड्डी का, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। किस समूह में आ, किस समूह के खेल में प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं? किस खेल में जो है प्रत्येक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं, यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें से आपका वाटर पोलो में हो जाएंगे सात खिलाड़ी और आपका जो कबड्डी है, कबड्डी में भी आपके सात प्लेयर ही होते हैं। तो ऑप्शन सी वाला जो यहाँ पे दिया गया है ना, वाटर पोलो और कबड्डी, आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। वाटर पोलो में भी आपके सात खिलाड़ी होते हैं और आपके कबड्डी में भी सात खिलाड़ी होते हैं। तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पे आपका बिल्कुल सही दिया गया है। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस खेल के प्रत्येक पक्ष में और प्रत्येक पक्ष की टीम में ग्यारह खिलाड़ी नहीं होते, यानी कि इसमें से जो चार खेल आपके दिए गए हैं किनमें आपके ग्यारह प्लेयर नहीं होते हैं, आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें से खो खो, खो खो में आपके बस नौ प्लेयर होते हैं, बाकी क्रिकेट में ग्यारह आपको मिलेंगे, हॉकी में ग्यारह मिलेंगे, फुटबॉल में आपको ग्यारह मिलेंगे, लेकिन खो खो में जो है आपके नौ प्लेयर होते हैं। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन आपका बी वाला यहाँ पे सही है। खो खो में आपके कितने प्लेयर प्लेयर होते हैं, तो खो खो जो है ना आपका, इसमें आपके कितने प्लेयर होते हैं, तो इसमें सिर्फ आपके नौ प्लेयर होते हैं। तो इनके बारे में आप याद देखिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, और रग्बी फुटबॉल में जो है प्रत्येक पक्ष में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? रग्बी जो आपका फुटबॉल होता है इसमें कितने खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक पक्ष में, आपसे पूछा जा रहा है। तो रग्बी, रग्बी जो फुटबॉल होता है इसमें प्रत्येक पक्ष में आपके पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, रग्बी फुटबॉल के प्रत्येक पक्ष में आपके पंद्रह खिलाड़ी होते हैं। तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए वाला दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस खेल के टीम में महिला तथा पुरुष दोनों खेलते हैं? दिए गए चार जो आपके सामने खेल हैं इनमें से किस खेल में महिला और पुरुष दोनों खेलते हैं? तो इसमें से, से जो कार्फ बॉल वाला गेम होता है इसमें महिला और पुरुष दोनों भाग लेते हैं, दोनों खेलते हैं। तो इनके बारे में आपको याद रखना है, कार्फ बॉल इसमें महिला पुरुष एक साथ खेलते हैं, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तो इस तरह से बिल्कुल छोटा सा आपका टॉपिक था भारत एवं विश्व के खेल का, जो भी इम्पोर्टेंट प्रश्न बन सकते थे उनको हमने यहाँ पे कवर कर लिया है। I hope यह वीडियो आपको पसंद आएगा। इसके बाद जीए का जो टॉपिक अगला वाला है उसको हम जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.